को यह पूरी टोटल जो लंबाई है वो हमारको 41 चाहिए 41 मतरब 41 चाहिए हमारको और यह आसन से लेकर यह फुल लेंथ हमारी यह यहां तक 41 चाहिए ठीक है दूसरी साइड से भी हम पूरा जो है कि एक तालीस इंच जो है यह देखिए यह एक तालीस इंच एक तालीस इंच हो गया अब इसको यहां से हम मिला देंगे इस से इस निशान को यहां से हमने तीन इंच लिया था यहां से 혼자 है यहां से हमने तीन ने निन है यहां से हमने वही आशन के लिए अब इसको जा तो बड़े स्केल की सायसा से या फिर हम इस ते भी हम इसको मिला सकते हैं यह देखिए यह हमारी जो है यहां से यह देखिए यह पूरी यह कली निकल गई है यह यह हमारे पाट है यह आपको एक पाड़ यहां बनता हुआ आपको दिखाई देगा और दूसरी कली यहां से निकलेगी यह हमारी चार कलिया निकल जाती है यह देखिए हमने कपड़ा फोल्ड किया हुआ यह देखिए अब हम इसकी कटिंग स्टार्ट करते हैं हमें यहां से स्टार्ट करनी कटिंग यहां से लेते हुए यह सीधा यह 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 ता बास उसके बाद हमने दूसरी यहां से कटिंग करने देगे आ हुआ है कि आ हुआ हुआ है यह हमने काट लिया है उसके बाद यह हमारा जॉइंट था इसको हम यहाज से काट लेते हैं इसके बाद यह हमारा जॉइंट है इसको यह कलियों को अलग-अलग करना है चार पीस चाहिए हमारा को कलियों के लिए यह देखिए इसको हमें काट लिया और इसको यह हमारी चार कलिया हो रहे है यह देखिए इसको थोड़ा गुलाई में काटना है यह हमारी बेल्ट है जो हमने यह बेल्ट काटी थी अब इसको हम यहां से इसको मोड़ते हैं बेल्ट के लिए और हमारी कमर जो है चालीस है चालीस में हमने प्लस जो है इसको चालीस का आधा करना है हमारे को हाफ लेंगे उसका हो जाएगा 20 20 के बाद हमने प्लस 5 लेना है 5 लेने के बाद यह हो जाता हमारा 25 अधा इंच के लिए लेंगे 250 तो हमने 25 यह पूरा टोटल कपडा लेना है इसको हमने यहां से यह कटिंग करने है बैल्ट के लिए यह बैल्ट के healed कि कि और घेड़ इंश जो है हमारा यहां से मोड़ने के लिए होगा इसके हम नाड़े के लिए यहां से इसको एसको मोड़नेगे और यहां से यह देखिए यह हमारी तयार होजाएगी बैल अब इसको हम eight कि सिलेंगे तो हमारी यहां से यहां जोड़ेंगे उसके बाद छिंद्रवार गोstillगे अलम वरह से यहां तैयार हो जाएगी अगली वीडियो में हम आपको सिलना बताएंगे तब तक आप हमारी ये वीडियो देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद